नमस्ते। टिपिका बाई भील राजकीय महाविद्यालय सागवाड़ा से। हमने अपने पूर्व की वीडियो में कारक प्रकरण का अध्ययन करते हुए कारक की महत्ता, कारक की परिभाषा तथा विभिन्न कारकों के साथ में प्रयुक्त विभक्ति संबंधी सूत्रों का अध्ययन किया था। हमने देखा कि कारक उसे कहते हैं जिसका क्रिया के साथ में सीधा संबंध हो, क्रिया से जिसका अन्वय हो वही कारक है। कारक से संबंधित ये सूत्र संस्कृत वाक्य रचना में बहुत ही सहायक होते हैं। उसी कारक प्रकरण का अध्ययन करते हुए आज हम अपादान कारक पंचमी विभक्ति का अध्ययन करेंगे। अपादान कारक का प्रथम सूत्र है ध्रुवम अपाये अपादानम, अर्थात जिस ध्रुव से, ध्रुव अर्थात जिस स्थिर वस्तु से कोई वस्तु अलग होती है तो उसे अपादान कहा जाता है। ध्रुव, ध्रुव का अर्थ होता है स्थिर रहने वाली वस्तु, और अपाय, अपाय का अर्थ होता है किसी अन्य वस्तु का उससे पृथक होना, अलग होना। तो जब किसी स्थिर वस्तु से किसी अन्य वस्तु का पृथकरण होता है तो उसे हम अपादान कहते हैं। अपादाने पंचमी तथा अपादान में सदैव पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। इस सूत्र के अनुसार जो वस्तु ध्रुव है, स्थिर है, उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। जैसे उदाहरण है, बालकः अश्वात् पतति, कि बालक अश्व से गिरता है। अश्व अर्थात घोड़ा, यहाँ पे बालक पतति गिरने की क्रिया कर रहा है, पृथक हो रहा है, तो बालक को तो हम कर्ता मानेंगे और कर्ता में सदैव प्रथमा विभक्ति होती है। और अश्वात, जो अश्व है वह ध्रुव है, वह स्थिर है और बालक गति कर रहा है, तो ध्रुवम अपाय अपादानम। इस सूत्र के अनुसार जो ध्रुव है अश्व, उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। तो अश्वात, यहाँ अश्व में पंचमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। अगला सूत्र है भीत्र अर्थानाम भय हेतु। भी धातु और त्रा धातु, भी अर्थात भय और त्रा अर्थात रक्षा, इन अर्थ की धातुओं के साथ में भय तथा रक्षा का जो भी हेतु है, कारण है, उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं।
जिससे हम भयभीत हो रहे हैं अथवा जिससे रक्षा की आवश्यकता है। भय हेतु, हेतु अर्थात कारण, तो भय का और रक्षा का जो कारण है उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं और वहाँ अपादान कारक होता है। जैसे सह सिंहात विभेति, कि वह सिंह से भयभीत होता है। यहाँ पे भी धातु है भयभीत होने के अर्थ में, सह करता है प्रथमा विभक्ति में और सिंहात उसके भय का कारण है सिंह, तो भय हेतु अपादान कारक है और अपादान में पंचमी होती है, अतः सिंह में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। इससे आगे सूत्र है वारणार्थानाम इप्सितः, कि वारण आदि अर्थ वाली जो धातुएँ हैं उसमें जिस वस्तु से किसी को हटाया जाए तो जो इप्सित वस्तु हैं, जो इप्सित पदार्थ हैं, उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। वारण, वारण का अर्थ होता है रोकना। तो जब हम किसी व्यक्ति को उसकी इप्सित इच्छित वस्तुओं से हम जब वारण करते हैं, रोकते हैं, तो जो इप्सित पदार्थ हैं उसमें हम अपादान कारक मानेंगे और पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। जैसे उदाहरण है गाम यवेभ्यः वारयति, कि गाय को यव, यव यानी अनाज, जो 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 पदार्थ है अनाज है, उससे वारयति रोकता है। जो गाय है वह जो अनाज की तरफ जाने का प्रयत्न कर रही है और कोई मनुष्य उसे वारयति रोक रहा है, तो यहाँ पे वारण धातु का प्रयोग हुआ है। गाय यहाँ पे कर्म कारक है, गाय को रोका जा रहा है और यव, गाय यव जो यव है अनाज है उसकी तरफ जाने का प्रयत्न कर रही है, उसकी इप्सित वस्तु है, तो इप्सित वस्तु में हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे यवेभ्यः। तो वारणार्थानाम इप्सितः, वारण अर्थ वाली धातुओं में जिस वस्तु से हटाया जा रहा है, जो इप्सित वस्तु है, उसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। अगला सूत्र है आख्यातोपयोगी। आख्यात, आख्यात का अर्थ होता है कि जिस गुरु या अध्यापक के द्वारा विद्या पढ़ी जाए उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं, जिससे हम आख्यान प्राप्त कर रहे हैं, जिससे हम अध्ययन कर रहे हैं। जैसे उदाहरण है सह अध्यापकात् संस्कृतं पठति, कि वह अध्यापक से संस्कृत पढ़ता है। यहाँ पे पठती क्रिया है, सह उसका कर्ता है प्रथमा विभक्ति में, संस्कृतम वह संस्कृत पढ़ रहा है तो यह कर्मकारक है। और किससे पढ़ रहा है? अध्यापकात, अध्यापक। तो आख्यातोपयोगी सूत्र से हम अध्यापक में अपादान कारक की संज्ञा करेंगे तथा इसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग होगा। अगला सूत्र है जनी कर्तुः प्रकृति, अर्थात जन आदि जो धातुएं हैं उसमें कर्ता की जो प्रकृति है, प्रकृति अर्थात उसका जो उत्पत्ति स्थान है उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। जन धातु, जन धातु का अर्थ होता है उत्पन्न होना, और कर्ता जहाँ से उत्पन्न हो रहा है उसकी जो प्रकृति है, मूल स्थान है, उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। जैसे हिमालयात गंगा प्रजायते, जन धातु का प्रयोग हुआ है यहाँ पर। गंगा उसका कर्ता है, वह उत्पन्न हो रही है, गंगा उत्पन्न होती है, और कहाँ से उत्पन्न हो रही है, उसकी जो प्रकृति है, मूल स्थान है, वह है हिमालय। तो हिमालयात यहाँ पे हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। तो जन धातु के अर्थ में कर्ता की जो प्रकृति है, मूल उत्पत्ति स्थान है, उसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अगला सूत्र है भुवः प्रभवश्च। भुवः प्रभवः, भू धातु के अर्थ में जो प्रभव है, प्रभव यानी उत्पत्ति स्थान, उसी उत्पत्ति स्थान में हम पूर्व की भांति ही पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। भू धातु का अर्थ है होना, उत्पन्न होना। तो जो वस्तु, जो पदार्थ जहाँ से उत्पन्न होता है वह प्रभव है, और प्रभव में हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। जैसे उदाहरण दे रखा है, कामात क्रोधः प्रभवति, कि काम से क्रोध उत्पन्न होता है। भू धातु का प्रयोग हुआ है यहाँ पे। जो क्रोध है वह कहाँ से उत्पन्न हो रहा है, उसका प्रभव उत्पत्ति स्थान है काम। तो कामात, हम यहाँ पे काम शब्द में पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। कामात क्रोधः प्रभव।
जब दूर और अंतिक, अंतिक का अर्थ होता है समीप में, निकट, इन शब्दों में हम पंचमी, द्वितीया और तृतीया इनमें से हम किसी भी विभक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। कि जब हम दूर और अंतिक शब्दों का प्रयोग करते हैं तो हम उसमें द्वितीय विभक्ति भी प्रयोग कर सकते हैं, तृतीया और पंचमी इनमें से हम किसी भी एक विभक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे यहाँ उदाहरण है, ग्रामात दूरम, यहाँ पे दूरम में द्वितीय विभक्ति है, दूरेण तृतीय विभक्ति है और दूरात यहाँ पे पंचमी का प्रयोग हुआ है। ग्रामात दूरम वनमस्ति, ग्रामात दूरेण वनमस्ति और ग्रामात दूरात वनमस्ति, ये तीनों ही शब्द रूप यहाँ पे सही हैं। तो इस सूत्र के अनुसार दूर और अंतिकवाची जो शब्द हैं उनमें हम द्वितीय, तृतीया और पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अगला सूत्र है पृथक विना नानाभिस तृतीया अन्यतरस्याम, कि यहाँ पे पृथक, विना और नाना इन शब्दों के साथ में हम द्वितीय, तृतीया और पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। पृथक, पृथक का अर्थ होता है रहित होना, विना और नाना विविध प्रकार के, नाना अर्थात विविध। तो यहाँ जैसे उदाहरण है सह नाना प्रकारम द्वितीय विभक्ति, प्रकारेण तृतीय विभक्ति, प्रकारात पंचमी विभक्ति। क्रीडति खेलता है, कि वह विविध प्रकार से खेलता है। यहाँ पे नाना शब्द का प्रयोग हुआ है। पृथक और विना शब्द के साथ में भी हम इसी तरीके से द्वितीय, तृतीया और पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये हमारा अपादान कारक है जिसमें हम पंचमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अब इससे आगे है संबंध कारक, षष्ठी विभक्ति का जहाँ प्रयोग होता है। जैसा कि हमने अपने पूर्व की वीडियो में देखा था कि चूँकि संबंध स्व और स्वामी का संबंध दिखाता है, क्रिया के साथ उसका कोई सीधा संबंध न होने के कारण इसे कारक में नहीं गिना जाता है। किंतु इसके कुछ प्रमुख सूत्र हैं जो हमें अध्ययन करने चाहिए, जो हमें वाक्य रचना में बहुत ही सहायक होते हैं।
जिसे पहला सूत्र है षष्ठी शेषे, कि शेष अर्थ में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। शेष का अर्थ है जो कारक से संबंधित अन्य नियमों में सम्मिलित नहीं है, जो संबंध का बोध कराता है, ऐसा जो शेष है उसमें हम षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। उदाहरण से हम इसको समझेंगे। इदम रामस्य पुस्तकम, कि यह राम की पुस्तक है। यहाँ पे कोई क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ है। यहाँ मात्र राम और पुस्तक में संबंध बताया गया है। राम स्वामी है और पुस्तक स्व है, उसका स्व और स्वामी का संबंध है यहाँ पर। तो यहाँ पे हम षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करेंगे, रामस्य, राम की। तो यहाँ पे मात्र राम और पुस्तक का संबंध ही बताया जा रहा है, यहाँ पे क्रिया के साथ में कोई सीधा संबंध नहीं है। अगला सूत्र है षष्ठी हेतु प्रयोगी, कि हेतु शब्द के साथ में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। जो हेतु शब्द है और जो हेतु है, कारण है, उन दोनों में ही हम षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। जैसे उदाहरण पूर्वक हम समझें इसे, सह अन्नस्य हेतुः तत्र वसति, कि वह अन्न के लिए वहाँ पे निवास करता है। सह यहाँ पे करता है प्रथमा विभक्ति में, वसति क्रिया है, तो वह मनुष्य वहाँ निवास कर रहा है, उसका हेतु, उसका कारण क्या है? अन्न। तो कारण और हेतु दोनों ही शब्द में हम षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अन्नस्य हेतु। अगला सूत्र है कर्तु कर्मणोः कृति, कि जो कृति शब्द है, कृति शब्द का जो कर्ता है उसमें, उसके कर्म में हम षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। जैसे इयं कृष्णस्य कृतिः, कि यह कृष्ण की कृति है। कृति का जो कर्ता है उसमें हम षष्ठी का प्रयोग करेंगे, उसके कर्म में भी षष्ठी का प्रयोग होता है। इयं कृष्णस्य कृति, यह कृष्ण की रचना है। कृति, कृति अर्थात रचना है, निर्माण करता है और उसका निर्माण करता कृष्ण है। तो कृति का जो कर्ता है और उसका जो कर्म है, उन दोनों में ही हम षष्ठी का प्रयोग करते हैं। तो कृष्णस्य यहाँ पे षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। अगला सूत्र है तुल्यार्थे तुलो उपमाभ्याम तृतीया अंतरस्याम, कि यहाँ शब्द दे रखे हैं कि तुल्यवाची जो भी शब्द है उसके समान अर्थ वाले जो शब्द हैं तुला, उपमा, सदृश, सम इत्यादि में षष्ठी और तृतीया दोनों ही विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तुल्य जहाँ पे समानता बताई जा रही है, सदृश, समान और सम, उपमा, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं उसमें हम जिससे उपमा की जा रही है या जिसके साथ उपमा होती है उसमें हम तृतीया का भी प्रयोग कर सकते हैं और षष्ठी का प्रयोग भी कर सकते हैं। कृष्णस्य तुला, कृष्ण के समान, कृष्णस्य उपमा या कृष्ण की उपमा दी जा रही है, तो यहाँ पे हमने षष्ठी और तृतीया का प्रयोग किया है। अब कारक प्रकरण का अंतिम जो कारक है वह है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक में सदैव सप्तमी विभक्ति का अर्थ होता, विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे पहला सूत्र है आधारो अधिकरणम। किसी भी क्रिया के आधार को अधिकरण कहते हैं। जहाँ पे वह क्रिया संपन्न हो रही है वही उसका आधार है। आधार में अधिकरण कारक होता है और सप्तम्य अधिकरण है, अधिकरण में सदैव सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे रामः आसने तिष्ठति, राम आसन पर बैठता है। तिष्ठति यहाँ पे क्रिया है, रामः उसका कर्ता है। बैठने की जो क्रिया है उसका आधार है आसन, तो आसन को हम अधिकरण कहेंगे। और सप्तम्य अधिकरणे च, और अधिकरण में हम सप्तमी का प्रयोग करेंगे आसने। इसी प्रकार दूसरे में हम उदाहरण देख सकते हैं, सह पर्यंके तिष्ठति, वह पलंग पर बैठता है। तो बैठने की जो क्रिया है तिष्ठति, उसका आधार है पलंग, तो हम उससे अधिकरण मानेंगे और अधिकरण में सप्तमी का प्रयोग करेंगे पर्यंके। तो इस प्रकार किसी भी क्रिया के आधार को अधिकरण कहते हैं और अधिकरण में सदैव सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। अगला सूत्र है यस्य च भावेन भाव लक्षणम।
कि एक क्रिया के बाद दूसरी क्रिया होने पर जो पहली क्रियाएँ जो संपन्न हो चुकी हैं उसमें हम अधिकरण कारक मानेंगे और उसमें सप्तमी का प्रयोग करेंगे। कि जिस क्रिया के संपन्न होने पर दूसरी क्रिया हो रही है तो जो पूर्व क्रिया हैं जो संपन्न हो चुकी हैं उसमें हम सप्तमी का प्रयोग करेंगे। जैसे सर्वेषु गतेषु सा हसति, के सभी के चले जाने पर वह हंसती है। यहाँ पर दो क्रियाओं का प्रयोग हुआ है, गत चले जाना और हंसती हंसना। तो यहाँ पे चले जाना, जो सभी चले गए, तो ये क्रिया पहले संपन्न हो गई, सा हंसती फिर वह हंस रही है, तो पहले जाने की क्रिया हुई और फिर हंसने की। तो जो पूर्व क्रिया है उसमें हम सप्तमी का प्रयोग करेंगे, सर्वेषु गतेषु। तो यहाँ सप्तमी अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। अगला सूत्र है यतस्य च निर्धारणम, कि जब निर्धारण किया जाता है तो यतश्च जहाँ से उसका निर्धारण किया जा रहा है, जिस समूह से निर्धारण किया जा रहा है उसमें हम सप्तमी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। निर्धारण का अर्थ है किसी समूह में से किसी एक को श्रेष्ठ अथवा निम्न बताना, उसका चयन करना। तो ये निर्धारण यतश्च जहाँ से किया जाता है, जिस समूह से किया जाता है, उस समूह में हम षष्ठी अथवा सप्तमी का प्रयोग करते हैं। जैसे उदाहरण है, कवीनाम कविषु वा कालिदासः श्रेष्ठः, कि कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं। कवियों का जो भी समूह है उनमें से हमने महाकवि कालिदास को श्रेष्ठ बताया, उनका निर्धारण किया हमने, उनका चयन किया श्रेष्ठता के आधार पर। तो कालिदास की श्रेष्ठता का जो आधार है, जहाँ से हमने उनको श्रेष्ठ बताया है, वो है कवियों का समूह। तो कवियों का जो समूह है हम उसमें या तो षष्ठी का प्रयोग करेंगे अथवा सप्तमी का। कवि नाम षष्ठी विभक्ति, कविषु सप्तमी, इन दोनों में से हम किसी भी एक विभक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने कारक प्रकरण से संबंधित सातों कारक तथा सप्तमी विभक्ति का प्रयोग करके किन सूत्रों के आधार पर हम वाक्य रचना कर सकते हैं, इसका अध्ययन किया। ये कारक संबंधी जो सूत्र हैं हिंदी से संस्कृत अनुवाद में बहुत ही उपयोगी होते हैं।
इन नियमों को ध्यान में रख कर के हम वाक्य रचना बहुत ही सहजता से और बहुत ही शुद्धता के साथ में कर सकते हैं। साथ ही वाक्य शुद्धि संबंधी जो प्रश्न आते हैं, उनमें भी हमें इन सूत्रों का ध्यान रखना अत्यंत ही आवश्यक है। तो इस प्रकार से ये कारक प्रकरण से संबंधित सभी सूत्र हमने यहाँ पे अध्ययन किए। तो आज की इस वीडियो में यहीं तक। धन्यवाद।